आपको पता होगा कि अभी हमारे चैनल पे टैंक का सीरीज चल रहा है, जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि टैंक कैसे बनाना है। देखिए ये ड्राइंग है, ठीक है, सब कुछ मैंने जो है ऑलरेडी बता दिया पहले। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप जो है पिछले वीडियोस को देख लीजिए कि इसका फ्लांज कैसे बनाना है, इसमें रिंग कैसे लगाना है, स्टिफनर कैसे इसका जो है लगाना है, ये जो टैंक आप देख रहे हैं ये कैसे बनाना है, ठीक है। तो हमने जो सब कुछ बता दिया है और पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था इसका कोनिकल पार्ट के बारे में, देख सकते हैं ये इसका जो कोन का जो पार्ट है वो कैसे बनाना है वो मैंने आपको बताया था। देखिए यहाँ पे थोड़ा इसका डिटेल दिखा देता हूँ, ये है इसका कोन का डिटेल, ठीक है। तो उसके बाद आता है हमारा इसमें जो आप रिंग देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला हॉरिजॉन्टल रिंग ये कैसे लगाना है, क्योंकि सेल जो होता है, जो हमारा टैंक होता है वो बिल्कुल राउंड होता है, तो उसमें हम लगा देते हैं उसमें आसानी से, ठीक है। लेकिन अगर ये देख सकते हैं ये जो है ऐसे नेरो टाइप में है, मतलब कि कोनिकल है, तो इसमें जिन्होंने जिसने मतलब कभी नहीं लगाया है रिंग इसमें, तो उसको जो है थोड़ा दिक्कत होगा इसमें लगाने के लिए। तो वही मैं आज आपको बताऊंगा कि इसमें जो आप रिंग देख रहे हो वो कैसे लगाएंगे और ये जो वर्टिकल का है वो कैसे लगाएं। तो वर्टिकल का तो ईजी है, वर्टिकल का लगा सकते हैं, लेकिन ये जो हॉरिजॉन्टल है उसके लिए आपको थोड़ा सा माइंड यूज करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे इसको बनाना है, इसका क्या जो है प्रोसीजर है, इसका कैलकुलेशन कैसे करना है, सब कुछ आपको बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये डाया यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, ठीक है, ड्राइंग में आपको लिखा हुआ नहीं रह, नहीं भी रह सकता है या फिर दे भी सकता है यहाँ का डाया कितना डाया पे यहाँ पे लग रहा है, लेकिन ये आपको हाइट जरूर दे देगा ड्राइंग में, ठीक है। तो हाइट भी अगर आपके पास रहेगा तो आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। तो सबसे पहले तो आपको इसका लेआउट करना है और लेआउट से ही हम इसका जो है डाया हम निकालेंगे, ठीक है, कि कितना डाया पे लग रहा है। और ये डाया हमारा सिर्फ जो रिंग रहेगा उसका आईडी निकलेगा, ओडी आप अपना हिसाब से रख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक लेआउट करना है अपने कोन का, जितना भी डाया का आपका कोन है, ठीक है। तो लेआउट करने के लिए सबसे पहले एक आपको लाइन खींचना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको एक लाइन खींचना होगा और उसके बाद आपको एक राइट एंगल में सीधा लाइन खींचना है, ठीक है। बीच में लगभग होना चाहिए ये ये बिल्कुल राइट एंगल में होना चाहिए। अगर आपको पता नहीं है कि राइट एंगल में लाइन कैसे खींचा जाता है तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से एक राइट एंगल में आपको लाइन खींचना है। उसके बाद आपको नीचे का डाया लेना है, ठीक है। तो नीचे का डाया हमारा कितना था, कोन का टू हंड्रेड, तो यहाँ पे मैं टू हंड्रेड ले लेता हूँ, ठीक है। नीचे का डाया हमारा हो गया टू हंड्रेड। उसके बाद हमारा हाइट जो था कोन का वो था हंड्रेड एम एम, जो कि मैं यहाँ पे हंड्रेड एम एम ले लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद ऊपर में भी आपको एक बिल्कुल राइट एंगल में इस तरीके से लाइन खींचना है और जितना आपका डाया है उतना ले लेना। तो ऊपर का हमारा डाया था फिफ्टी एम एम, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, इसको मिला देना है इसे, ठीक है। तो ये हमारा कोन का लेआउट हो गया। अब हमें देखना है कि हमारा रिंग कहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो रिंग हमारा है फिफ्टी एम एम पे आ रहा है, तो यहाँ से फिफ्टी एम एम आपको ऐसे पॉइंट मार देना है दो जगह पे, इधर फिफ्टी और एक इधर फिफ्टी, ओके। और इन दोनों को ऐसे खींच देना है, ठीक है। अब देखना है आपको कि बाहर कितना जा रहा है। अगर दस एम एम अगर आपको बाहर लेना है वो आपको ड्राइंग में मिल जाएगा कि कितना इसका ओडी है, तो उस हिसाब से आप ओडी बाहर कर दे। फिलहाल मैं यहाँ पे दस एम एम ही ले रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो ये हो गया हमारा लेआउट। अब देखना है कि रिंग बनाने के लिए हमें यहाँ पे ओडी की ज़रूरत पड़ेगा। तो जब आप लेआउट कीजिएगा तो आपको ओडी यहाँ से मालूम चल जाएगा, आईडी मालूम चल जाएगा। तो ये देखिए, मैं देखता हूँ यहाँ से यहाँ कितना आ रहा है, वन ट्वेंटी फाइव आ रहा है इसका आईडी। तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ आईडी वन ट्वेंटी फाइव। तो दस दस एम एम बाहर की है तो ओडी हो जाएगा इसका वन फोर्टी फाइव एम एम, ठीक है। अब आईडी ओडी हमारा निकल गया। अब इसी से हम इसका लेआउट करते हैं और इसको बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। तो यहीं पे मैं लेआउट करता हूँ। तो आईडी हमारा एक सौ पच्चीस है और ओडी वन फोर्टी फाइव है, ओके। और फ्रेंड्स, ये जो मैंने आपको यहाँ का जो डिस्टेंस जो आपको बताया निकाल के, ये आप लेआउट चाहे तो लेआउट करके निकाल सकते हैं, या फिर इसका एक फार्मूला भी होता है जो मैं आपको बाद में बताऊंगा। और ये सब फार्मूला जो है वो फ्री में नहीं रहेगा, इसके लिए आपको कुछ थोड़ा बहुत इसके लिए पैसा पे करना पड़ेगा, ठीक है। फार्मूला मैं बाद में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी लेआउट से ही जान लीजिए कि लेआउट करके कैसे निकाला जाता है। यहाँ पे आपको मैं एक थोड़ा टिप्स भी दे देता हूँ। मान लीजिए आपके पास इतना बड़ा अगर प्लेटफॉर्म नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, आधा का भी लेआउट मार सकते हैं। मतलब कि इतना आप पूरा मत मारिए जी, यहाँ पे देख रहे हैं इतना जो है हटा दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, सिर्फ आप आधा का ही लेआउट कीजिए, ठीक है। जैसे टू हंड्रेड डाया का है तो पहले तो आप एक राइट एंगल में लाइन खींचिए, इधर हंड्रेड ले लीजिए और उसके बाद इधर हंड्रेड एम एम पकड़ के इधर ट्वेंटी फाइव ले लीजिए, इसको मिला दीजिए। तो यहाँ से यहाँ अगर आप देखेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव का आधा आएगा, तो उसका जो है पूरा करेंगे तो आपका पूरा ओडी पूरा आईडी आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये एक शॉर्ट ट्रिक है जिससे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। पूरा आपको मारने का जरूरत नहीं है, सिर्फ हाफ पार्ट मारेंगे और उसका डबल कर देंगे तो हो जाएगा। तो अभी फिलहाल चलिए हम देखते हैं इसका ring kaise banana है। तो आईडी हमारा वन ट्वेंटी फाइव और ओडी वन फोर्टी फाइव। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, टेप से आपको सबसे पहले मार देना है। तो इसका पहले तो आपको डिवाइड करना है, डिवाइड टू और डिवाइड टू, तो वन ट्वेंटी फाइव का आधा हो जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो सबसे पहले और इसका आधा हो जाएगा सेवेंटी टू पॉइंट फाइव, है ना। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ओडी का मार देना है सेवेंटी टू पॉइंट फाइव। चलिए यहाँ पे मैं मार देता हूँ seventy two point five, okay, ठीक है। और फिर इसी पॉइंट से आपको सिक्सटी टू पॉइंट फाइव मारना है, मतलब यहाँ पे, ओके। और आपको क्या करना है, इस पे डिवाइडर रखना है ऐसे और ऐसे घुमा देना है, ठीक है। अगर आपके पास पूरा जगह है तो सर्कल घुमा दीजिए, अच्छा रहेगा आपके लिए डिवाइड करने के लिए, कितना पार्ट में बनाना है वो। और अगर जगह नहीं है तो बस जितना आपके पास जगह है उतना ही राउंड घुमा के कर सकते हैं। सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे पूरा राउंड मार रहा हूँ, पूरा राउंड आपको मारने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो देख सकते हैं ये साइज रहेगा हमारा रिंग का, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, मान लीजिए अब रिंग जो बनाएंगे तो आप एक ही मतलब पूरा गोल तो बनाएंगे नहीं, तो उसको डिवाइड भी आपको करना है, ये कितना पार्ट में आपको बनाना है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आया है, सॉरी उसके लिए आपको आईडी को जो वन ट्वेंटी फाइव है या फिर ओडी वन फोर्टी फाइव है उसको क्या करना है, इंटू पाई कर देना। और जो भी आंसर आएगा उसको डिवाइड चार करना है, पाँच करना, जितना भी करना है। मान लीजिए यहाँ पे चार मैं करता हूँ, तो जितना भी आंसर आएगा उसको क्या करना है, ऐसे मान लीजिए डिवाइड कर देना है, एक दो तीन और इधर से चार। ओके, और उसके बाद आपको और उसके बाद आपको यहाँ से यहाँ का हाइट देख लेना, मतलब इसका कॉर्ड लेंथ देख लेना। तो कॉर्ड लेंथ इसका आ रहा है नाइन्टी एम एम, मतलब यहाँ से लेकर के और यहाँ तक नाइन्टी एम एम, ठीक है। ये हो गया जो हमारा एक रिंग आएगा उसका डायमेंशन, ठीक है। तो इसी लेआउट से अब आपको प्लेट पे मार्किंग करना है, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि ये प्लेट है टेन एम एम का, ठीक है, और इसमें आपको रिंग कटिंग करके निकालना है। तो कैसे निकालना है चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका जो लेआउट आपने मारा है उसका सेम आपको ऐसे रख के और इस प्लेट पे मार देना है। तो ये प्लेट आपका हिलना नहीं चाहिए, ये प्लेट बिल्कुल फिक्स आपको रख देना है कहीं पे भी, ठीक है। और ऐसे करके ऐसे मार देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको ये वाला मारना है, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो आपका पॉइंट है उससे आपको सीधा लाइन खींच लेना है, ठीक है। ये लाइन आप पहले अगर खींच लेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, मतलब कि ये लेआउट करने से पहले आप इसमें पहले लाइन खींच ले, उसके बाद इसका लेआउट घुमाए, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, नाइन्टी एम एम जो आपका लेंथ आया था कॉर्ड लेंथ, वो आपको यहाँ पे मार देना है, ठीक है। ऐसे तो देख सकते हैं ये मैच हो रहा है बिल्कुल। यहाँ पे यहाँ पे पैंतालीस आ रहा है, मतलब कि एक यहाँ पे रहेगा और एक यहाँ पे रहेगा, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा। और इसका जो पॉइंट है, जो सेंटर पॉइंट है इसका, उसको क्या करना है, यहाँ से ऐसे पकड़ के ऐसे मार देना इधर और एक इधर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक रिंग का पीस। अब इसी को अगर आप चार बना देंगे तो ये पूरा जो है आपका रिंग में कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कोनिकल पार्ट में रिंग बनाना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और ये रिंग का ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया, उसको आप जाके देखिएगा तो आपको जो है सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।